शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK pathak ने पिछले दिनों एक आदेश जारी किया था कि सभी स्कूल के समय में निजी कोचिंग नहीं चलाए जा सकते। उनके इस आदेश के बाद राज्य भर में जितने भी कोचिंग संचालक थे वो काफी परेशान थे। इन सबके बीच अब KK pathak के इस आदेश से पटना में प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी करने वालों को छूट मिल गई है और एक बड़ी खुशखबरी विभाग की तरफ से दी गई है। नमस्कार, आप देख रहे हैं Darsh News और मैं हूं यति आपके साथ। बिहार में जब से शिक्षा विभाग की कमान आईएएस अधिकारी KK pathak ने संभाली है, तब से वो लगातार कोई ना कोई नया फरमान जारी करते रहते हैं। उनके तरफ से आए दिन नए नए फरमान जो हैं वो शिक्षकों को लेकर हो या फिर स्टूडेंट्स को लेकर हो या फिर संचालकों को लेकर हो, जारी किए जाते हैं। ऐसे में पिछले दिनों KK pathak ने एक नया फरमान जारी किया था जिसमें राज्य के किसी भी तरह की कोचिंग संस्थानों को स्कूल टाइमिंग के दौरान संचालित नहीं करने का आदेश दिया था, जिसके बाद इसको लेकर कोचिंग संघ की तरफ से जोरदार हंगामा भी किया गया था। लगातार हो रहे इस विवाद के बाद अब इस पूरे मामले में पटना DM का बड़ा आदेश सामने आया है। जी हां, बता दें कि पटना के DM चंद्रशेखर ने KK pathak के इस फरमान को पूरी तरह से पलट के रख दिया है। दरअसल पटना के DM ने कहा है कि जिले में प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी के लिए सुबह 9 से 4 के बीच कोचिंग चलाए जाएंगे। हालांकि इस अवधि में चलने वाले कोचिंग में सरकारी स्कूलों के टीचर नहीं पढ़ाएंगे। वहीं DM चंद्रशेखर ने साफ तौर पर कहा है कि केवल प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी वाले बच्चे के लिए सुबह कोचिंग चलाया जाएगा, जिसको ध्यान में रखते हुए विभाग को पत्र भेजा जा रहा है। साथ ही पटना के DM चंद्रशेखर ने कहा है कि सुबह 9 से शाम 4 के बीच जो सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चे हैं उनके लिए कोचिंग जो है नहीं चलेगा। स्कूल में जो बच्चे पढ़ते हैं वो स्कूल में ही पढ़ेंगे और इसके अलावा नौ से सुबह 9 से शाम 4 बजे तक कोचिंग संस्थानें जो हैं वो चलाई जाएंगी। कोचिंग संस्थान संचालक में स्कूल में पढ़ने वाले बच्चों के लिए मॉर्निंग शिफ्ट और इवनिंग शिफ्ट चलने पर सहमति बनी है। इसका शपथ पत्र जो है वो भी संचालक को देना होगा। कोचिंग संस्थानों की होने वाली बैठक के रिपोर्ट के आधार पर शिक्षा विभाग द्वारा कोचिंग संस्थानों के लिए विस्तृत गाइडलाइन जो है चलाने पर मंथन किया जा रहा है। आपको बताते चले कि पिछले दिनों ही शिक्षा विभाग की ओर से निर्देश जारी किया गया था कि विद्यालय के पठन पाठन के समय अवधि के दौरान किसी भी प्रकार के कोचिंग जो है वो नहीं चलाए जाएंगे। अगर विद्यालय के समय के दौरान कोचिंग संस्थानों का संचालन होता है तो उन पर कार्रवाई जो है वो शिक्षा विभाग की तरफ से की जाएगी और उसे सील कर दिया जाएगा। जी हां, बता दें कि KK pathak की तरफ से एक फरमान जारी हुआ था जिसमें साफ तौर पर यह कह दिया गया था बिहार में जितने भी कोचिंग संस्थानें चलती हैं वो सरकारी स्कूलों के टाइमिंग पे नहीं चलेंगी या फिर स्कूलों के टाइमिंग पे नहीं चलाई जाएंगी। सुबह 9 से 4 बजे के बीच जो है कोचिंग नहीं चलाए जाएंगे। और इस पूरे फरमान को अब पटना के DM चंद्रशेखर ने साफ तौर पर इनकार कर दिया है। उन्होंने कहा है कि जो बच्चे स्कूलों में पढ़ते हैं उनके लिए कोचिंग नहीं चलेगा, इसके अलावा जो भी तैयारी कर रहे हैं उनके लिए कोचिंग संचालन किए जाएंगे।
और इसके बाद जिला शिक्षा पदाधिकारी ने इस पर अमल जो है वो करते हुए कहा है कि कोचिंग संस्थानों पर अंकुश लगाने के उद्देश्य धावा दल का गठन जो है वो किया गया है। और अब इस पूरे फरमान को KK pathak ने जो ये फरमान पिछले दिन जारी किया था कि कोचिंग संस्थानें जो हैं वो स्कूल की टाइमिंग पे नहीं चलाई जाएंगी, अब इसे DM चंद्रशेखर ने साफ तौर पर पलट के रख दिया है। अब चंद्रशेखर ने साफ तौर पर ये कह दिया है कि पटना में स्कूल के जो टाइमिंग है 9 से 4, इस बीच जो है कोचिंग चलाए जाएंगे, लेकिन जो बच्चे स्कूलों में पढ़ते हैं उनके लिए कोचिंग नहीं संचालित की जाएगी, उनके लिए कोचिंग की टाइमिंग जो है वो अलग से होगी। अब देखने वाली बात होगी कि जिस तरीके से KK pathak शिक्षा विभाग को दुरुस्त करने में लगे हुए हैं, इस बीच इस तरीके के उनके फरमान को कैंसिल किया जा रहा है, तो क्या कुछ उनकी तरफ से एक्शन जो है वो हमें देखने को मिलेगा। अभी के लिए इस खबर में इतना ही। बिहार झारखंड की ताजा तरीन खबरों के लिए आप बने रहें Darsh News के साथ। धन्यवाद।